Good morning students. I hope you all are fine at home. Students, today we have worksheet number 19, date 2/12/2020, subject English, class 6th. बच्चों, आज हमें इस वर्कशीट में The Kite Poem कंप्लीट दी हुई है। इस पोएम को हम लोग पढ़ेंगे और इसके साथ कुछ फिल इन द ब्लैंक्स भी दिए हुए हैं, उन्हें भी हम फिल करेंगे। Read the poem below and fill in the blanks on the adjacent. Adjacent का मतलब होता है लगा हुआ या सटा हुआ। जैसे पोएम से लगा हुआ क्या आपको बॉक्स दिख रहा है, इसमें फिल इन द ब्लैंक्स और पोएम की एक्सप्लेनेशन दिए हुए हैं। To the corresponding stanza you can take hints from the explanation of the stanza provided. आप यहाँ से हिंट भी ले सकते हो जो कि एक्सप्लेनेशन है स्टेंजा का, और उसके बाद फिल इन द ब्लैंक्स को फिल कर सकते हो। बच्चों, ये स्टार्टिंग में जो पोएम दी हुई है ये हमने पढ़ ली थी यहाँ तक। इसको एक बार हम लोग और पढ़ते हैं और फिर एक्सरसाइज करते हैं। मैं इसका वीडियो भी आपको भेज देता हूँ, पहले वाला, आप पहले वाला वीडियो भी देख लेना। तो आइए शुरू करते हैं हम लोग अपनी poem. How bright on the blue is a kite when it is new, with a dive and dip it snaps its tail, then soars like a ship. With only a sail as over tides of wind it rides, climbs to the crest. आपको मैंने लास्ट वीडियो में इनकी वर्ड मीनिंग्स भी बताई थी और फिर से मैं बता देता हूँ। ब्राइट मीन्स होता है चमकदार, ब्लू मीन्स यहाँ नीले आसमान की बात की गई है, डाइव एंड डिप मीन्स गोते लगाना हवा में और डुबकियाँ लगाना, स्नैप का मतलब फड़फड़ाना, सोर का मतलब ऊंची उड़ान भरना, टाइड्स का मतलब ज्वार भाटा जो कि महासागरों में आता है, ओशियंस में आता है, सेल मीन्स एक कपड़ा होता है जो कि जहाज में लगा रहता है, क्लाइंब मीन्स चढ़ना, क्रेस्ट मीन्स चोटी। इस स्टेंजा में बताया गया है कि पतंग जब पहली बार नीले आसमान में उड़ती है और ये आसमान में जब गोते लगाती है, डुबकियां लगाती है, तो ये बहुत ही शानदार दिखती है।
और पतंग जब उड़ती है आसमान में तो ये अपने पूंछ को फड़फड़ाती है, क्रैकिंग साउंड निकालती है। और ये आसमान में जैसे जैसे हवा बहती है वैसे वैसे पतंग ऊंचाई लेती जाती है। ठीक शिप की तरह जो ओशियन में, महासागरों में टाइड्स के आने पर जब टाइड्स के साथ ऊपर नीचे होता है, ठीक उसी तरीके से पतंग भी जब विंड ब्लो करती है तेजी के साथ तो पतंग हवा में फड़फड़ाती है और इधर उधर गोते लगाती है और फिर ऊंचाई पर पहुँच जाती है। पोएट इन लाइंस में यही बताता है और हमने ये लास्ट वीडियोस में देखा था। हम लोग इसकी एक्सरसाइज करते हैं। ये वाली एक्सरसाइज इसी की है, ये वाली एक्सरसाइज हम लोग करते हैं। पहला देखते हैं, the blue in the first line refers to the sky. इसमें स्काई आएगा। मैंने आपको जब पहली बार हम लोगों ने काइट पोएम पढ़ी थी तो वहीं बताया था कि यहाँ ब्लू का जो मतलब है, ब्लू का मतलब स्काई से है, क्लियर स्काई से है, नीले साफ आसमान से है। Second, tides of wind means the, tides of wind का मतलब पूछा है यहाँ। टाइड्स ऑफ विंड का मतलब विंड करंट्स है, जो धारा होती है ओशियन में, टाइड्स ऑफ विंड का वही मतलब है। C, the crest, the crest means that the kite reaches the, crest का मतलब मैंने आपको बताया था टॉप होता है, क्रेस्ट का मतलब ही होता है चोटी। D, the kite looks bright when it is new. जब काइट न्यू मीन्स पहली बार आसमान में उड़ती है तो बहुत ही ब्राइट नजर आती है। E, in the sky the kite soars like a ship. F, the wind helps the kite to reach the top. ये हवा ही होती है जो काइट को टॉप पर पहुँचने में मदद करती है। और हम लोग जानते हैं बच्चों कि अगर हवा ना चले तो काइट भी उड़ नहीं सकती। तो इस तरीके से ये एक्सरसाइज हमारी, ये जो फिल इन द ब्लैंक्स है, ये पूरा होता है। एक बार मैं आपको फिर से बता दूं, पहले में स्काई आएगा, दूसरे में विंड करंट, तीसरे में टॉप, चौथे में न्यू, पांचवे में शिप और छठे में विंड।
उसके बाद हम लोग पोएम को यहाँ से पढ़ते हैं। Of gust and pulls. Of gust and pulls, gust means होता है हवा का झोंका। गस्ट मीन्स हवा का झोंका। पोएट बताता है कि जब भी हवा का झोंका आता है, जब भी हल्की सी भी हवा बहती है, तो पतंग अपनी गति को बढ़ा देती है, पतंग ऊंचाई पर जाने लगती है। And pulls, and pulls then seems to rest as wind falls. और जैसे जैसे हवा धीमे होने लगती है, हवा स्लो होने लगती है, पतंग भी मानो रुक सी जाती है। ऐसा लगता है जैसे पतंग भी आराम करना चाहती हो। ऐसा होता है ना बच्चों, जब हवा तेज़ी से आती है तो हमारी पतंग बहुत अच्छी उड़ती है, क्योंकि हवा अगर नहीं चलेगी तो पतंग भी नहीं उड़ती। तो इसीलिए पोएट ने बताया है कि जब भी हवा का झोंका आता है तो पतंग बहुत तेज़ी से ऊंचाई पर बढ़ती है और इतनी ऊंचाई पर कि सबसे टॉप पर पहुँच जाती है। लेकिन जब विंड फॉल्स होता है, जब हवा कम होती है या हवा रुक जाती है, it pulls the kite, it has stopped to rest. जब हवा कम होती है तो ऐसा लगता है कि हमारी पतंग भी रुक गई है, एक जगह खड़ी हो गई है और वो भी आराम करना चाहती है। When string goes slack, slack means होता है लूज, स्लैक मीन्स लूज, ढीला। स्ट्रिंग मीन्स धागा, जो मांझा आपने पतंग के साथ जोड़ा है। पोएट वही बताता है इसमें कि जब पतंग हमारी रुक जाती है तो इसका जो धागा होता है वो ढीला पड़ जाता है, बहुत लूज हो जाता है। You wind it back and run until a new breeze blows. Breeze means air, blow means बहना। राइटर बताता है कि जब हमारी पतंग रुक जाती है तो पतंग का जो ढीला मांझा होता है उसे हम लोग खींचने लगते हैं। You wind it back, you wind it back. जो पतंग उड़ाता है, यू यहाँ पर फ्लायर है, जो पतंग उड़ा रहा है, पतंग उड़ाने वाला इस स्ट्रिंग को खींचने लगता है, मांझे को, डोर को खींचने लगता है। जब हवा बंद हो जाती है, पतंग एक जगह ठहर जाती है, तो पतंग उड़ाने वाला मांझे को खींचने लगता है और पतंग को तब तक वो उड़ाता रहता है बहुत मुश्किलों से, बहुत संघर्ष के साथ वो तब तक पतंग को आसमान में उड़ाने की कोशिश करता है जब तक अ न्यू ब्रीज ब्लोज, जब तक, यहाँ ब्रीज का मतलब एयर है, ठंडी हवा को ब्रीज कहते हैं, जब तक फिर से हवा का झोंका या हवा बहना शुरू ना हो जाए तब तक पतंग उड़ाने वाला पतंग को किसी तरीके से आसमान में उड़ाए रखता है। और जैसे ही हवा बहती है फिर से पतंग अपने रास्ते पर चल देती है, फिर से वो नई ऊंचाई को पाने की कोशिश करती है और नई ऊंचाई पर जाकर ही दिखाती है। And its wings fill and up it goes. और जैसे ही नवा नई हवा बहती है फिर से हवा आती है, इट्स विंग्स फिल, वैसे ही पतंगों के जो विंग्स होते हैं वो भर जाते हैं, फिल्ड विद एयर, हवा से भर जाते हैं। And up it goes, and it goes up. यहाँ इट का मतलब काइट है कि पतंग फिर से आसमान में ऊंचाइयों पर उड़ जाती है। ये भी आपको समझ में आया होगा ये स्टेंजा। आइए हम इसके भी पहले हम एक्सप्लेनेशन इसका पढ़ लेते हैं। The kite rest at the top in the sky when the wind falls. जब हवा धीमी होती है तो काइट भी आसमान के टॉप पर रेस्ट करने लग जाती है। You wind back the string when its string slacks. और आप धागे को खींचने लगते हैं। जब इसका धागा ढीला होने लगता है या ढीला हो जाता है तो हम, होता है ना, आप पतंग उड़ाते हैं तो जब हवा नहीं चलती तो हमारी पतंग नहीं उड़ती तो हम लोग उसको खींचते हैं, उतारते हैं, और जो हमारी रोल करते हैं जिसमें हम धागा लपेटते हैं। When a new wind blows you unwind it again. और जैसे ही हवा बहने लगती है हम फिर से पतंग को अच्छे से उड़ाते हैं। The new wind fills the wings of the kite with air and it goes up again. और जैसे ही हवा बहती है तो मानो पतंग के जो विंग्स होते हैं, उसके पंख होते हैं, उसमें दोबारा से दोबारा से एनर्जी आ जाती है और फिर से ये आसमान में ऊंचाई तक जाती है। इसके फिल इन दी ब्लैंक्स हम लोग करते हैं बच्चों। पहला है the kite seems to rest means that it is somewhat still in sky. Seems to rest, पतंग ठहर जाती है एक जगह, कहाँ? आसमान में ही ना, पानी में थोड़ी ना पतंग उड़ती है। दूसरा ऑप्शन इसका वाटर दे रखा है, वाटर नहीं है, स्काई होगा। बी देखिए, You wind the string when it goes. हम धागे को खींचते हैं कब? जब ये स्लैक हो जाता है, लूज हो जाता है, ढीला हो जाता है। See the kite is filled with a new breeze when the new wind blows and give is, gives it wings to fly. जब फिर से दोबारा से जब नई हवा बहना शुरू होती है तो इसके पंखों को उड़ान देती है वो। यहाँ पर ब्रीज और विंग्स आएगा। इस तरीके से हमारी ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट होती है। अब हम लोग देखते हैं third. How bright on the blue is a kite when it's new. ये लाइन हमें सबसे पहले ही मिली थी। इसमें फिर से यही बताया गया है, a new kite looks bright in the blue sky, कि जब पहली बार पतंग आसमान में उड़ती है तो पतंग बहुत ही ब्राइट हमें नज़र आती है। But, but a ragged thing, ragged means होता है बच्चों फट जाना या फटा हुआ। But a ragged thing, but a ragged thing you never will see when it flaps on a string in the top of a tree. Poet last के स्टेंजा में ये बताता है कि आसमान में, नीले आसमान में जब पतंग पहली बार उड़ती है तो वो बहुत ब्राइट तो हमें नज़र आती है, लेकिन एक ऐसी भी चीज़ है जो तुम कभी नहीं चाहते कि जब आप पतंग उड़ाओ तो आपके साथ हो। रैग्डर मीन्स जब हम पतंग उड़ाते हैं और अगर हमारी पतंग किसी पेड़ में, किसी तार में या कहीं भी फंस जाए तो हम इसे छुड़ाने की कोशिश करते हैं, और कभी-कभी छुड़ाने में ऐसा होता है कि हमारी जो पतंग होती है वो फट जाती है, वो फट जाती है, लेकिन पतंग छूटती नहीं है। पोएट ने यही बताया है लास्ट के चार लाइन में, बट ए रैग्डर थिंग, लेकिन एक रैग्डर थिंग भी होता है, एक ऐसा अगली थिंग, एक पतंग उड़ाते वक्त एक ऐसी चीज़ भी होती है you never will see, जिसको तुम लोग कभी भी फील नहीं करना चाहोगे, कभी देखना नहीं चाहोगे। When it flaps on a string in the top of a tree, जब भी पतंग किसी पेड़ के टॉप पर फंस जाती है स्टक हो जाती है तो हम कभी नहीं चाहते कि हम अपने धागों को खींचकर उसे छुड़ाएँ और हमारी पतंग छूटने के बजाय उसमें अटक कर फट जाए, और हम ये कभी नहीं चाहते। तो बच्चों, इस पोएम में आपने अपने एक्सपीरियंस को जाना होगा कि आपने भी अगर पतंग उड़ाई होगी तो आपने भी जो पोएम में लिखा है वो सब फील किया होगा, एक्सपीरियंस किया होगा कि कैसे हवा के तेज़ बहने पर पतंग बहुत ऊंची उड़ती थी और हवा के रुकने पर आपकी पतंग नीचे आ जाती थी, आप उसको खींच लेते थे। और कभी-कभी ऐसा भी होता था कि जब आप पतंग उड़ा रहे हैं या आप सीख रहे हैं नए-नए, तो आपकी पतंग जब कहीं फंस जाती थी तो उसे छुड़ाने का जब आप प्रयास करते थे तो आपकी पतंग फट भी जाती थी। तो ये सारे एक्सपीरियंस को पोएट ने इस पोएम में बताया है, जो कि मुझे लगता है कि बहुत सही है। आइए हम लोग इस एक्सरसाइज को करते हैं। पहला, the kite is struggling on the top of the tree. जब पेड़ में हमारी पतंग फंस जाती है तो हमारी पतंग उसी फंसे हुए पेड़ में स्ट्रगल करती है। The kite is struggling on the top of the tree. B देखते हैं, the opposite of top. Top का अपोजिट पूछा है, विलोम शब्द। टॉप का मतलब होता है ऊपर और यहाँ पर बॉटम का मतलब नीचे होता है। तो इसी तरीके से आप आज की वर्कशीट कंप्लीट कर लेंगे। लास्ट में भी दिया हुआ है कुछ। Now let's colour the picture below following the instructions provided in the statements. आपको जो नीचे दिया हुआ पिक्चर है इसमें कलर करना है और कलर आपको इंस्ट्रक्ट भी किया हुआ है कि आपको कैसा कलर करना है। The kite is blue, इस काइट में आपको ब्लू कलर करना है। The girl has black hair, जो गर्ल के हेयर हैं बाल, उसमें आपको ब्लैक कलर फिल करना है। The girl is wearing red skirt and yellow top, और आपको लड़की के स्कर्ट में जो लड़की ने पहना है स्कर्ट उसमें रेड कलर करना है और टॉप में येलो कलर करना है। The tail of the kite is green, और ये जो आप टेल देख रहे हैं काइट की, इसमें आपको ग्रीन कलर करना है। The girl is wearing brown shoes, और लड़की ने जो शूज़ पहने हैं इसमें आपको ब्राउन कलर करना है। इस तरीके से आपकी जो वर्कशीट है आज की वो कंप्लीट हो जाती है।
यहाँ भी देखिए एक मैसेज है आपके लिए, keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स। कोरोना अभी ख़त्म नहीं हुआ है बच्चों, आपको छः फीट या दो गज की दूरी बना ही बना के रखना होगा जब भी आप बाहर निकलें। वैसे तो आपको बाहर निकलना नहीं है, जब बहुत ज़रूरी हो तभी आप बाहर निकलें, और जब भी बाहर निकलें तो आप मास्क लगा कर निकलें और अपने हाथों को बार-बार साबुन और पानी से धोते रहें। Thank you, have a nice day.